वाहिगुरु जीदा खालसा वाहिगुरु जीदी फते लेक शिरीगुरु तेग बहादर जी थुरा सो पहचानिये जे लड़े दीन के हेत पुर्जा पुर्जा कट मरे कभू न छाड़े खेत पुमी का शिरीगुरु तेग बहादर जी सिख तरम्दे नौमे गुरु सा गुरु जीदा व्यक्ति तब बहु मुखी अते विलखन सी जो अपनी शरन विचाए हरे एक व्यक्ति दी जीवन रख्या ले तियार रहनदा है असल विच अजेहा व्यक्ति ही बहादर वी मानवता अते प्रमात्मादा पगत हुंदा है इना ने तरम्दी राकेली कुर्बानी देके रुडी जन्दी कौम नौम बचा लिया इसले शिरीगुरु तेग बहादर जीनौ हेंददी चादर भी केहा जानदा है आप जही कुर्बानी इतिहास विच किद्रे भी नहीं मिल दे जनम आप जी दा जनम 1 अपरेल 1621 इस्वी विच अमरी सर विखे होया आप जी दे पिता जी दा नाम गुरु हर गौविल साहिव जी सी जो सिखा दे छेमे गुरु सन आप दी माता जी दा नाम नानकी जी सी गुरु तेग बहादर जी दे बचपन दा नाम त्याग मल सी बचपन अते सिख्या गुरु जी बचपन तो ही गंबीर सुभा दे सन आप जी एकांत पसंद व्यक्ती सन आप इकले बैठ के प्रभु गती विच लीन रह दे सन आप दे पिता जी ने आप दी विद्या दा परबंद अपनी देख रेक विच करवाया आपनो अखरी ग्यान दे नाल शस्तर विद्या भी दित्ती गई तेग बहादर दा खिताब अटे आप जी दा नाम तेग भादर रख दिता गया व्यां 1622 इस्वी विच आप जी दा व्यां पाई लाल चन जी दी सपुत्री माता गुजरी जी नाल करतार पर विच होया आप जी दे सपुत्तर सिखा दे दसमे गुरू शिरी गुरू गौबिन जी होय सा गुर्गद्धी ते बैठना जदो अठमे गुरू शिरी गुरू हर क्रिशन जी जोती जो समाहेता हो विमारी दी कुकी वी संगता नो केहा की बाबा बकाले उना दे कहन दा मतलब सी कि संगता नो उना दे नोमे गुरू बकाले पिंड विखे मिरनगे संगता अपने नोमे गुरू दी तलाश विच बकाले पुजन लगिया उत्थे कई पेखी गुरू तैदा हो गए गुरुआ दियां उत्थे बाई मंजियां लग गईयां हारी अपने आपनू नोमे गुरु होंदा दावा का रहा सी संगता उना पेखी गुरुआ नू देखके शशो पांज बिच पह गईयां उना पेखी गुरुआ दा राज मक्खन शाह लुबाना ना देक बपारी ने खोलिया मक्खन शाह लुबाने ने एक बार अपने गुरु दे पांसो मोरा सुखियां सान अपना काम पूरा होंते ओह अपने गुरु नू पांज सो मोरा पेंट करन दी बकाले पुज्या ओह भी बाई मंजिया लगियां देखके हैरान रह गया ओहू उना अगे दो दो मोरा रखके जदो मथा टेकन लगया तक किसे ने भी उस तो पांसो मोरा दी मंग नहीं किती मखन शा दी गुरु दी खोज पूरी नहीं सी हुई उस दे पुच्छन ते किसे ने कहा कि एक पोरे विच भी कोई संत तपस्या कर रही है ओहू उत्थे पूजी गया उसने उना अगे भी दो मोरा ही रखिया जदो हू वापस मुडन लगया ता ओहू संत जी बोले मखन शा त तो सुखियां ते पंजसो मोरा संग फिर ए दो मोरा क्यों उस संत कोलू जहे शब सुन के मखन शा नच उठिया उसने कोठे ते चड़के रोडा पा दित्ता गुरु लादो रे गुरु लादो रे के उसने अपने नोमे गुरु दी तलाश कर लई है एहू संत हन जो नोमे गुरु संग तद तो आप गुर गद्दी ते विराज मान होई अननदपुर साही बसाउना बकाले तो आप केरतपुर आ गई आपने कहलूर दे राजीतों जमीन लेके अननदपुर साही बसाया इत्थे ही गुरु गोबिल सिंग जी ने खालसा पंत दी स्थापना कित्री बाणी दी रचना आपने बहुत सारीयां बाणीया रचियां आप नें सारीयां बाणीया शांती प्रदान करन बाणीया सान श्रिगुरू तेक बहादुर जी ने बाणी 16 रागा विच रची आप जी दे रचे उनाहड शब्द नते 17 जाश लोग श्री गुरु मी पंडतानी फर्याद एक दिन आप गुर्गदी ते बिराज मान सन कुछ कश्मीरी पंड़ता ने आके फर्याद किती की औरंग जेव उना नू जवर दस्ती मुसलमान बनाऊंते तुलिया होया है उना दी रख्या किती जावे उस समय बाल गुबिंदराई नौ साला दे सन ओहो कोल ही बाल गुबिंदराई जी बोले कि पिता जी इस विले आप जी तो वड़्डा महापुर्ख कौन हो सकदा है अपने पुत्तर को लू जेहे दिलेरी पर एशवर सुनके आप कुर्बानी देन ले तियार हो गए शहिती और अंग जेव ने आपनो इसलाम तरम अपनाउन ले कि जदो आप नाम मनने ता उसने आपनो दिली बुला के बंदी बना लिया ते दिली दे चांदनी चौनक विखे आपनो शहीद करवा दिता गया शहिता विच पाई मती दास, पाई सती दास अथे पाई ध्याला जी दा नाम वी आउबा है वर्तमान विच दिली विखे शीष गंजनादा गुर्द्वारा है जित्थे लखांदी गिंती वी संगता दर्शन करन नहीं जान दिया हैं। बाई गुरु जी बी पते